What's up guys? I hope you are doing well. I am Maaz. So dear students, आज हम डिस्कस करेंगे क्लास 12 ऑर्गेनिक Chemistry यानी Chemistry सेकंड का चैप्टर नंबर 5। ओके गाइस, जिसका नेम है क्या? बायोमोलिक्यूल। क्या है गाइस ये? बायोमोलिक्यूल। इसको हम डिस्कस करेंगे। बायोमोलिक्यूल्स में क्या आएगा आपका? अमाइनो एसिड्स आएंगे, फैटी एसिड्स आपके आते हैं, प्रोटीन्स आते हैं, है ना, डिफरेंट आपकी जितने भी आपकी विटामिन्स आती हैं सारी इसके अंदर आती हैं, और बहुत सारे हार्मोन्स भी आते हैं। ओके गाइस, तो इन्हीं सबको हम आज डिस्कस करेंगे। तो हम चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो biomolecules, what is biomolecules? जैसा कि हम जानते हैं कोई भी लिविंग सिस्टम है तो वो ग्रो होता है, उसकी ग्रोथ होती है, उसके अंदर बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस होती हैं, है ना, और यही क्या है, कैरेक्टरिस्टिक है लिविंग ऑर्गेनिज्म की। तो आपका जो ये, आपको एक बात पता होनी चाहिए, बहुत ही अमेजिंग है कि the most amazing thing about living system, किसी भी लिविंग सिस्टम की जो सबसे अमेजिंग बात है वो क्या है कि वो जो सिस्टम पूरा बना होता है और पूरा वर्क कर रहा होता है वो आपका किस पर वर्क कर रहा होता है, non living atoms and molecule पर। कोई भी लिविंग सिस्टम के अंदर जो भी आपके मॉलिक्यूल्स एंड एटम पाए जाते हैं वो क्या होते हैं, नॉन लिविंग होते हैं। जस्ट लाइक अगर हम बात करें भाई आपका क्या किससे बना है, प्रोटीन है, आपके विटामिन से, आपके कार्बोहाइड्रेट से, जिससे एनर्जी मिलती है, सारे क्या हैं, नॉन लिविंग एटम्स हैं, नॉन लिविंग मॉलिक्यूल्स हैं, है ना गाइस। तो ये सबसे आपकी इसी एक लाइन के अंदर पूरा आपका बायोमोलिक्यूल आ गया। और आप जो इसके अंदर आपके जिसके अंदर हम बायोमोलिक्यूल्स लाइक आपका प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, फैटी एसिड्स, है ना, इन सब की स्टडी जिसके अंदर करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, बायोकेमिस्ट्री कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस, बायोकेमिस्ट्री कहते हैं। सो, अब आपके जो लिविंग सिस्टम है उसके अंदर बहुत सारे बायोमोलिक्यूल्स होते हैं, जैसे कि हम बार बार बात कर रहे हैं आपका क्या, कार्बोहाइड्रेट्स, कार्बोहाइड्रेट्स होता है। कार्बोहाइड्रेट्स में क्या होता है आपका, कार्बोहाइड्रेट्स में आपका होता है ग्लूकोज, फ्रक्टोज, है ना। ग्लूकोज कौन नहीं जानता, सारे हम जानते हैं, पहले भी इस बारे में बात कर चुके हैं, पहले पढ़ भी चुके हैं, है ना। इसी तरह आपका प्रोटीन्स होते हैं, क्या होते हैं गाइस, प्रोटीन्स होते हैं। उसी तरह आपके क्या होते हैं, न्यूक्लिक एसिड्स होते हैं। इसी तरह आपके लिपिड्स होते हैं। इसके अलावा भी और बहुत सारे होते हैं। तो इसी बारे में आप हम एक एक चीज़ को अच्छे से डिस्कस करेंगे। ओके गाइस, तो अब आगे चलते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं कार्बोहाइड्रेट्स की। व्हाट इज़ कार्बोहाइड्रेट्स? जो कार्बोहाइड्रेट्स है वो आपका सबसे ज़्यादा किससे पाया जाता है, प्लांट से पाया जाता है, है ना। सबसे ज़्यादा किससे जनरेट होता है, पाया जाता है प्लांट से। ये आपका सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला नेचुरली ऑर्गेनिक कंपाउंड है।
अब इसके एग्जाम्पल में जैसे यार आपका जो कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है आपका शुगर, ठीक है, ग्लूकोज, स्टार्च, इन सब के फॉर्म में पाया जाता है। अब हम अगर इसकी बात करें इसकी मेन डिफिनेशन की, तो इसकी मेन डिफिनेशन हो जाएगी आपके जो कार्बोहाइड्रेट्स को कहा, का पहले कहा जाता था, ये कहते भी अभी भी कुछ साइंटिस्ट या कुछ तौर पर माना जाता है, carbohydrate means carbo, it means carbon, hydrate mean means water, hydrate mean water आपका। तो आपका carbohydrate means carbon and hydrates. Okay guys, but बहुत सारे ऐसे रिसर्च हुई जिससे ये चीज़ साबित नहीं हुई कि ज़रूरी नहीं कि कार्बोहाइड्रेट्स है तो उसके अंदर कार्बन और हाइड्रेट्स यानी वाटर दोनों हों। ओके गाइस, तो इसलिए जो आखिर में जो आपके जो मेन आपकी सबसे फाइनल और इम्पोर्टेंट आपकी इसकी जो डिफिनेशन दी गई वो ये दी गई कि केमिकली कार्बोहाइड्रेट्स जो हैं जब उनका हाइड्रोलिसिस कराया जाता है, it means water से जब उनकी रिएक्शन करवाई जाती है, तो उसमें से क्या होता है, पॉलीहाइड्रोक्सी, पॉली मीन्स बहुत सारे, hydroxy means O H group, polyhydroxy ने बहुत सारे O H group, aldehydes, aldehyde means आप जानते हैं C double bond O O H, और इधर आपका कोई भी एल्किल या आपका एरिल समूह हो सकता है, ठीक है गाइस, हाइड्रोजन भी हो सकता है एल्डिहाइड। इसी तरह कीटोन्स, कीटोन्स मीन्स आपका दोनों तरफ आपका एल्किल या एरिल समूह, एल्किल या aryl group. Okay guys, it means आपका वो आपका कार्बोहाइड्रेट्स ऐसे डिफाइन किया गया कि आपका कोई ऐसा कंपाउंड जिसका हाइड्रोलिसिस कराने पर बहुत सारे हाइड्रोक्सी ग्रुप, एल्डिहाइड्स ग्रुप और कीटोन ग्रुप उसमें से निकलें या उसमें प्रेजेंट हों, एक ही चाहे प्रेजेंट हो लेकिन उसमें प्रेजेंट हो, उसको का, क्या कहा जाएगा, कार्बोहाइड्रेट्स कहा जाएगा। ओके गाइस, तो आगे चलते हैं। जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो क्या होते हैं, टेस्ट में, टेस्ट में स्वीट होते हैं, जैसे कि, और इसीलिए उसको क्या कहते हैं, शुगर कहते हैं। जैसे कि आप घर में जो शुगर यूज़ करते हैं वो भी आपका क्या है, कार्बोहाइड्रेट्स ही है, और उसका नेम क्या है, सुक्रो, सुक्रोज है। क्या नेम है इसका, सुक्रोज। ये वर्ड आपको याद रखना है। जो आप घर में शुगर यूज़ करते हैं, चीनी जिसे कहते हैं, वो क्या है, सुक्रोज है। कौन सा कार्बोहाइड्रेट है, सुक्रोज है। इसी तरह जो आपका मिल्क में जो शुगर, शुगर प्रेजेंट रहता है वो क्या है आपका, लैक्टोज है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट्स को गाइस सैकेराइड्स भी कहा जाता है। सैकेराइड्स में ग्रीक, ग्रीक जो बना है आपके ग्रीक वर्ड सैक्रोन से, सैक्रोन्स का मीन्स क्या होती है, शुगर होती है। I hope आपको कार्बोहाइड्रेट्स की ये जो बेसिक चीज़ें हैं, बेसिक टर्म्स है, वो समझ में आ गया होगा। गाइस हम बताना चाहते हैं कि ये जो चैप्टर है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है बोर्ड के एग्जाम के लिहाज से। इससे एक आपका लॉन्ग क्वेश्चन बनता ही बनता है और इस चैप्टर से आपके पाँच नंबर के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है गाइस। और ज़्यादातर आपके पिछले सालों में देखेंगे तो इस चैप्टर से लॉन्ग क्वेश्चन बनते ही बनते हैं।
Chemistry सेकंड से। तो इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है इसको और बहुत ही ईजी चैप्टर है। बस खाली कॉन्सेप्ट समझेंगे तो आप इसको अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं, कोई ऐसे इसमें टफ चीज़ नहीं है। ओके गाइस, तो अगर इस तरह के चैप्टर हमारे जो मोटे मोटे चैप्टर हैं जिसमें आपके ज़्यादा नंबर पूछे जाते हैं, ज़्यादा मार्क्स के पूछे जाते हैं, अगर हम वो पहले कवर कर लेते हैं तो हमारा बहुत सारा पार्ट कवर हो जाएगा। इसीलिए हम ऐसे हिसाब से लेकर चल रहे हैं। तो आप कॉन्सेप्ट को समझिए और नोट्स बनाकर रख लीजिए इसका, इससे आपको आखिर में रिवीजन करने में आसानी हो। तो आगे हम चलते हैं। अब हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स की। तो आपका जो हाइड्रोलिसिस के बेसिस पर जो क्लासिफिकेशन किया गया है इसका, तो इसको तीन ग्रुप्स में बांटा गया। सबसे पहला क्या है आपका मोनोसैकेराइड। तो आपका मोनोसैकेराइड्स वो होते हैं जिनको हाइड्रोलाइज फर्दर ना किया जा सके। It means क्या है, जिनका हाइड्रोलिसिस पॉसिबल ना हो, अगर हाइड्रोलिसिस करने पर वो कार्बोहाइड्रेट्स के रूप फॉर्म में ना बचे, it means उसके अंदर आपका एल्डिहाइड, कीटोन या एल्डिहाइड या कीटोन और उसमें हाइड्रोक्सिल समूह ना, हाइड्रोक्सी समूह ना पाया जाए, हाइड्रोक्सी ग्रुप ना पाया जाए, ठीक है, अगर उनका हाइड्रोलाइज किया जाए तो उनको क्या कहते हैं, मोनोसैकेराइड। It means इसका और आपका हाइड्रोलिसिस संभव नहीं है और हाइड्रोलिसिस पॉसिबल नहीं है, उनको क्या कहा जाता है, मोनोसैकेराइड। मोनो मतलब एक सिंगल वन, और सैकेराइड मतलब आपका, आपका कार्बोहाइड्रेट्स का नेम है मोनो, तो इसीलिए इसको क्या कहा गया, मोनोसैकेराइड। ठीक है, आपका जो कॉमनली आपके 20 मोनोसैकेराइड्स अभी तक प्रेजेंट हैं। आपके जो इसके सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल आपका ग्लूकोज, फ्रक्टोज और राइबोज वगैरह है। तो हम इनको अभी हम आगे जो हम डिस्कस करेंगे मोनोसैकेराइड्स में फिर से इसको पढ़ेंगे और इसकी डिटेल से डिस्कस। अभी हम क्या करेंगे, सिर्फ आपका क्लासिफिकेशन समझेंगे, उसके बाद बाद में सिर्फ एक एक टॉपिक को उठाकर उसकी डिटेल स्टडी करेंगे। ओके गाइस, सो आगे जो आपका दूसरा आपका क्लासीफाइड किया गया वो ओलिगोसैकेराइड। ओलिगोसैकेराइड वो कार्बोहाइड्रेट्स हैं जिनको हाइड्रोलिसिस करने पर 2 से 10 मोनोसैकेराइड यूनिट प्राप्त हो। मतलब क्या है, वो कार्बोहाइड्रेट्स जिनका जब हाइड्रोलिसिस कराया जाए, जब वाटर से रिएक्शन कराया जाए, तो उनमें से 2 से 10 के बीच में, ठीक है, 10 से ज़्यादा 2 से 10 के बीच में अगर उनमें मोनोसैकेराइड्स की यूनिट्स मिलती है तो उनको क्या कहा जाएगा, ओलिगोसैकेराइड्स कहा जाएगा। अब अगर उसमें 2 मिलती है तो वो डाइसैकेराइड्स, 3 मिलती है तो आपकी ट्राइसैकेराइड, और इसी तरह 4 मिलती है टेट्रा, 5 मिलती है पेंटासैकेराइड, 6 मिलती है तो हेप्टासैकेराइड। इसी तरह आपका अगर 10 तक पहुंचती जाएगी तो इसी तरह आपका उनके अलग-अलग नाम हो जाएंगे। ओके गाइस, तो अब आगे चलते हैं। अब जो इनकी हाइड्रोलिसिस कराई जाएगी, ये, ये, ये भी हो सकता हो कि इनसे सेम चीज़ प्राप्त हो, सेम चीज़ आपकी मिले, ठीक है। ये भी हो सकता है कि अदर अदर चीज़ यानी डिफरेंट डिफरेंट थिंग मिले। जैसे कि एग्जांपल हम बात करें, जब हम क्या करते हैं, एक मॉलिक्यूल सुक्रोज, और ये इसका आपका ओलिगोसैकेराइड का जो एग्जांपल है आपका सुक्रोज है, इसी तरह आपका माल्टोज है, इन सबको भी हम आगे हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं सुक्रोज का, जब सुक्रोज का हाइड्रोलिसिस कराते हैं, इसको हाइड्रोलिसिस आगे हम रिएक्शन करेंगे इसकी, तो हाइड्रोलिसिस कराते हैं तो उससे एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज का मिलता है और एक मॉलिक्यूल फ्रुक्टोज का मिलता है। जबकि अगर हम, तो ये क्या हो गया, डिफरेंट डिफरेंट आपके मॉलिक्यूल्स मिले। लेकिन अगर हम बात करें माल्टोज की, तो माल्टोज में एक मॉलिक्यूल आपका मिलेगा, माल्टोज में दोनों जो मॉलिक्यूल्स मिलेंगे वो ग्लूकोज के ही मिलेंगे। तो हमें क्या पता चला कि जब इनका हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो आपका ज़रूरी नहीं कि आपका सेम ही मिले या ज़रूरी नहीं कि आपका अलग-अलग मिले, दोनों तरह की चीज़ें, दोनों तरह के मॉलिक्यूल मिल सकते हैं। ओके गाइस, I hope आपको क्लियर हो रहा होगा, समझ में आ रहा होगा। अब बात करते हैं पॉलीसैकेराइड्स की। पॉलीसैकेराइड्स क्या है? जब उनका हाइड्रोलिसिस कराने पर, किसी भी कार्बोहाइड्रेट का हाइड्रोलिसिस कराने पर 10 से ज़्यादा, 10 से ज़्यादा मोनोसैकेराइड यूनिट्स प्राप्त हों तो हम क्या कहेंगे उसे? पॉलीसैकेराइड्स। पॉली मतलब बहुत सारे, पॉलीसैकेराइड्स कहेंगे। जब भी 10 से ज़्यादा या बहुत सारे आपके यूनिट्स प्राप्त हों, यूनिट्स हमें मिले मोनोसैकेराइड्स की, तो उसे हम क्या कहेंगे? पॉलीसैकेराइड्स कहेंगे। Examples like starch, cellulose, glycogen, gums आपके होते हैं। ठीक है गाइस, ये सब क्या है, किसके एग्जाम्पल हैं? पॉलीसैकेराइड्स के एग्जाम्पल हैं। पॉलीसैकेराइड्स की एक और कैरेक्टरिस्टिक होती है, वो होती है कि ये टेस्ट में स्वीट नहीं होते हैं, इसलिए इनको क्या कहा जाता है? नॉन शुगर्स कहा जाता है। तो अगर कहीं नॉन शुगर्स आए, आपके सब एक एक नंबर को मैं पूछ लिए आते हैं, आपके जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं, इस तरह के क्वेश्चन उसमें बन जाते हैं अक्सर। ठीक है गाइस, तो I hope आपका ये जो आपका on the basis of hydrolysis वाला क्लासिफिकेशन आपको समझ में आया होगा। तो अब हम आगे चलते हैं रिड्यूसिंग और नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स को, sorry reducing and non reducing sugars को डिस्कस करते हैं। तो आपके वो कार्बोहाइड्रेट्स जो आपके Fehling solution and Tollens reagent, ये इसके बारे में हम आपका नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे, इसकी पूरी रिएक्शंस है आपकी टॉलेंस रिएजेंट की और फेलिंग सोल्यूशन की। तो इसकी रिएक्शन को हम नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे, उसके अंदर इसका डिटेल से है आपका। ठीक है, तो यहाँ पर वो कार्बोहाइड्रेट्स जो Fehling solution and Tollens reagent में क्या हो जाए, रिड्यूस हो जाए, उनको क्या कहते हैं? रिड्यूसिंग शुगर कहते हैं। और जो रिड्यूस ना हो उनको क्या कहेंगे? नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स कहते हैं। Okay guys, so I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। अब हम एक टॉपिक उठा लेते हैं, एक एक को हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। फिलहाल के लिए आज हम सिर्फ मोनोसैकेराइड से कुछ डिटेल डिस्कस करेंगे, then glucose से कल स्टार्ट करेंगे। तो आज हम स्टार्ट डिस्कस करते हैं मोनोसैकेराइड्स का बेसिक। तो आपका ये एक एक सिंगल अलग अलग आ जाता है, ग्लूकोज के बारे में आ जाता है, मोनोसैकेराइड्स के बारे में अलग से आ जाता है, डिटेल आपका एक्सप्लेनेशन 3 नंबर में, 5 नंबर में, 4 नंबर में, इस तरह के हर बार क्वेश्चन पूछे गए हैं इस चैप्टर से। तो हम इसीलिए कोई भी टॉपिक छोड़ेंगे नहीं और डिटेल से एक एक टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तो हम बात करते हैं पहले मोनोसैकेराइड्स की। तो मोनोसैकेराइड्स को अगर हम फर्दर आपका क्लासीफाइड कर सकते हैं ऑन the basis of कि कितने कार्बन एटम्स उसके अंदर हैं और कितने उसके अंदर फंक्शनल ग्रुप कौन सा प्रेजेंट है। It means कि आपका अगर एल्डिहाइड प्रेजेंट है या कीटोन प्रेजेंट है। तो अगर मान लीजिए अगर उसके अंदर मोनोसैकेराइड में एल्डिहाइड ग्रुप है उसे क्या कहेंगे, एल्डोज कहेंगे, और अगर आपका कीटोन ग्रुप है तो उसे क्या कहेंगे, कीटोज कहेंगे। ओके गाइस, तो हम यहाँ पर देखते हैं जैसे कि अगर कोई आपका मोनोसैकेराइड है उसके अंदर आपका 3 कार्बन आइटम्स है तो उसको जैसे हम जानते हैं ट्रायोज, आपका टेट्रोज, पेंटोज, हेक्सोज तीन होते हैं तो ट्रायोज फोर होते हैं, टेट्रोज फाइव होते हैं, पेंटोज और सिक्स होते हैं, हेक्सोज। इसी तरह होकर आपकी पूरी एक लाइन चली जाती है, एक पूरी टेबल बन जाती है। तो अगर तीन कार्बन एटम हो और उसके अंदर एल्डिहाइड ग्रुप हो तो उसे हम कहेंगे एल्डोट्रायोज। क्या कहेंगे गाइस? एल्डोट्रायोज। लेकिन अगर कीटोन ग्रुप हो तो उसे क्या कहेंगे? कीटोट्रायोज। इसी तरह अगर उसके अंदर चार कार्बन आइटम हो और आपका एल्डिहाइड ग्रुप हो तो उसे कहेंगे एल्डोटेट्रोज, लेकिन अगर कीटोन हो तो कीटोटेट्रोज, पेंटेन हो तो पेंटोज, और अगर एल्डिहाइड ग्रुप होगा तो एल्डोपेंटोज, कीटोन ग्रुप होगा तो कीटोपेंटोज। सिक्स आपका हेक्सोन, आपका आप सिक्स कार्बन होगा तो उसे क्या कहेंगे? हेक्सोज, और एल्डिहाइड ग्रुप के साथ होगा तो एल्डोहेक्सोज, कीटोन ग्रुप के साथ होगा तो कीटोहेक्सोज। इसी तरह पूरे आपका बनता चला जाएगा सीक्वेंस। तो I hope dear students आपको अभी तक ये पूरा समझ में आया होगा। कल नेक्स्ट जो हम लेक्चर में डिस्कस करेंगे तो आपका ग्लूकोज के बारे में हम डिटेल स्टडी करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट आपका है ये, आपका कार्बोहाइड्रेट बहुत इंपॉर्टेंट है और आपका इसी तरह जो आपके आने वाला ग्लूकोज है वो भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ग्लूकोज के बारे में डिटेल स्टडी करेंगे। तो आप लोग अपना ध्यान रखिए, अपनी सेहत का, अपनी पढ़ाई का भी ध्यान रखिए, क्योंकि आप लोग का बहुत ही इंपॉर्टेंट ईयर है। जो आपका इंटर का एग्जाम होता है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम में से आता है, क्योंकि यही आगे डिसाइड करेगा कि आपका फ्यूचर क्या होगा। So guys thank you so much. Channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया, लेक्चर हेल्पफुल लगा हो तो लाइक भी कर सकते हैं। Thank you so much.